हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और स्वागत है आपके मेरे चैनल में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं सी लैंग्वेज पर। दोस्तों, इससे पहले वाली वीडियो में हमने elseifladder पर डिस्कस किया हुआ था और साथ ही साथ उसका एक प्रैक्टिकल भी देखा था। आज हम एक क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं जो कि elseifladder पर बेस्ड है। वैसे तो यहाँ पे जो टॉपिक है हमारा elseifladder का चल रहा है, लेकिन यदि आपको कोई क्वेश्चन आता भी है और आपको उसके लिए प्रोग्राम अगर बनाना रहता है तो आपको प्रोग्राम को देख के समझना रहेगा कि किस तरह का कंसेप्ट इसमें यूज होने वाला है। तो आज हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे कि इस क्वेश्चन को हम कौन से कंसेप्ट से सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक electricity bill के बारे में बात हो रही है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, write a program for an electric power distribution company charges its domestic consume as follows. और यहाँ पे कुछ कंजम्पशन यूनिट्स लिखी हुई है और साथ ही साथ उसके रेट यहाँ पे लिखे हुए हैं। Read the customer number and power consumed and prints the amount to be paid by the customer. Input में हमको क्या क्या चाहिए? कस्टमर नंबर हमको इनपुट कराना है और साथ ही साथ पावर कंज्यूम्ड हमको इनपुट कराना है and prints the amount to be paid by the customer. और यहाँ पे इन पावर कंजम्पशन के बेस पे जो भी charges यहाँ पे लगेगा उसके लिए हमको अमाउंट यहाँ पे प्रिंट कराना है। तो देखिए क्या हमको टेबल दी हुई है, यहाँ पे दिया हुआ है कि यदि कंजप्शन यूनिट आपकी क्या है जीरो से लेकर टू हंड्रेड तक है, मीन्स पहली जो रेंज आपको दी हुई है वो ये दी है कि यदि आपका जो कंजप्शन यूनिट है वो कहाँ तक है, टू हंड्रेड तक है। तो यहाँ पर हम उसको थोड़ा समझ लेते हैं, उसके बाद प्रोग्राम बनाते हैं। पहली कंडीशन आपकी क्या हो गई है कि जो आपका नंबर ऑफ यूनिट्स हैं, यहाँ पर हम एक वेरिएबल मान लेते हैं यूनिट्स, यदि ये कहाँ तक है, लेस देन और इक्वल टू टू हंड्रेड तक है, ठीक है। यदि दो सौ से कम है तो आपको क्या चार्ज देना है, per unit rupees zero point five zero. Means जो भी यूनिट आपने कंजप्ट की है उसमें किसका मल्टीप्लाई होना है, जीरो पॉइंट फाइव जीरो का मल्टीप्लाई होना है। तो यहाँ पे जो आपका charges निकल कर आएगा, charges हम एक वेरिएबल मान लेते हैं, तो charges क्या निकल कर आएगा, zero point five zero multiply with per unit. तो जितनी भी यूनिट होगी उसका ऐसे मल्टीप्लाई होके चार्ज आपका बन जाएगा। पहली कंडीशन तो ये हो गई। सेकंड कंडीशन क्या कहता है कि यदि कंजप्शन यूनिट दो सौ एक से लेकर चार सौ तक है, मीन्स दो सौ से ऊपर हो जाता है लेकिन कहाँ तक जाता है, चार सौ तक। तो दो सौ तक के लिए तो हमारे पास ये वाला अमाउंट हो गया है, लेकिन यदि दो सौ से ऊपर होता है और चार सौ तक पहुँचता है, इसका मतलब सेकंड कंडीशन क्या बनेगी हमारी कि जो यूनिट्स है वो क्या होनी चाहिए, लेस देन और इक्वल टू फोर हंड्रेड होनी चाहिए। और यदि ऐसे होता है तब charges क्या लगेगा, तब जो charges है उसका जो कैलकुलेशन है वो किस तरह से होगा, hundred plus rupees zero point six five per unit excess of two hundred, ठीक है। अब इसका क्या मतलब है, हंड्रेड प्लस होगा, मीन्स जो भी charges होगा उसमें क्या हो जाएगा, हंड्रेड का प्लस हो जाएगा। और charges किस तरह कैलकुलेट करोगे आप, जितनी भी यूनिट बनी हुई है उसमें किसका मल्टीप्लाई होगा, जीरो पॉइंट सिक्स फाइव का मल्टीप्लाई होगा। लेकिन excess of two hundred, excess of two hundred है मतलब टू हंड्रेड के बाद या टू हंड्रेड को छोड़कर, क्योंकि टू हंड्रेड तक तो सिर्फ इतना चार्ज लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सेस ऑफ टू हंड्रेड है, तो एक्सेस ऑफ टू हंड्रेड का मतलब क्या होगा, यूनिट माइनस आप क्या कर दीजिए, 200 कर दीजिए। अब जितनी यूनिट आपकी बची हुई है उसमें किसका मल्टीप्लाई होगा, 0.65 का मल्टीप्लाई होगा, और इससे जो निकल कर आएगा उसमें किसका प्लस हो जाएगा, 100 का। ठीक है, थर्ड कंडीशन क्या बनेगी, यदि यूनिट्स कहाँ है 400 से ऊपर हो जाती है, लेकिन कहाँ तक, 600 तक, मीन्स थर्ड जो कंडीशन है वो क्या हो जाएगी, unit less than equal to 600। यदि ऐसा है तो कितने का प्लस करना है अमाउंट में, 230 का प्लस कर देना है। तो यहाँ पे हो जाएगा 230 प्लस, फिर वही बात है कि रुपीज़ किसका मल्टीप्लाई होगा, 0.80 का, 0.80 का मल्टीप्लाई होगा, किसमें मल्टीप्लाई होगा, यूनिट में, लेकिन excess of 400 means 400 से ऊपर वाले में इसका मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, यूनिट माइनस 400। ठीक है, अब फोर्थ केस क्या है, 600 से यदि ऊपर हो जाता है, है ना, 600 से ऊपर हो जाता है मीन्स, अब देखिए यहाँ पर हमने तीन कंडीशन तो ले ली है, अब यदि 600 से ऊपर हो जाता है तो ये हमारा लास्ट वाली कंडीशन है, 600 से ऊपर हो जाता है तब क्या होगा, चार्जेस जो आप कैलकुलेट करोगे किस तरह होगा, 390, इसको ग्रेटर देन कर देते हैं हम, ग्रेटर देन इक्वल टू 600, है ना। तो यहाँ पे क्या चार्जेस क्या हो जाएगा, 390 प्लस, और यहाँ पे क्या है यूनिट एक्सेस ऑफ 600, और उसमें मल्टीप्लाई किसका होगा, 1.08 का, किससे ऊपर करना है ये, यूनिट्स माइनस 600। ठीक है, तो ये चार कंडीशन है जिनके बेस पर आपको चार्जेस कैलकुलेट करना है। अब कंसेप्ट क्या लगेगा, देखिए पहली कंडीशन है तो आप इसको किसमें चेक कर लोगे, इफ को कर लोगे। डिफॉल्ट जो है उसको आप किसमें लिखोगे, एल्स में लिखोगे। अब बीच में बचती है दो कंडीशन, तो यदि आप यहाँ पे एक बार एल्स if लगाओगे तो ये छूट जाएगा, इसका मतलब आपको कितनी बार एल्स if लगाना है, दो बार लगाना है दोनों कंडीशन को चेक करने के लिए। और इस कंसेप्ट पे हमने डिस्कस किया हुआ है कि यदि इफ और एल्स के बीच में एक से ज़्यादा बार एल्स if आते हैं या मल्टीपल एल्स if आते हैं तो इसको क्या बोला जाता है, elseifladder बोला जाता है। ठीक है, तो ये जो हमारा एग्जाम्पल है वो किस पे बेस्ड है, elseifladder पर बेस्ड है। अब इसके लिए हम बनाते हैं program, program for electricity bill. ठीक है, सबसे पहले तो हम यहाँ पे दो हेडर फाइल ले लेते हैं हमारी, include stdio dot h, include conio dot h। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं कि जो यूनिट हमको इनपुट क्या क्या कराना है, कस्टमर नंबर इनपुट कराना है और पावर कंजम्प्ड मतलब नंबर ऑफ यूनिट्स इनपुट कराना है। यूनिट्स भी क्या है आपका इंटीजर के फॉर्म में आपको दिख रही है, है ना। कस्टमर नंबर भी आप क्या ले सकते हो, इंटीजर के फॉर्म में ले सकते हो। तो दो वेरिएबल आपको क्या लेने, इंटीजर लेने। जब आप यहाँ पे charges कैलकुलेट करोगे तो उसमें इस तरह के जो अमाउंट आप देख रहे हो, ये जो कांस्टेंट वैल्यू आप देख रहे हो, इनका मल्टीप्लाई होगा। ये किस तरह की आपको दिख रही है, फ्लोटिंग वैल्यू दिख रही है। तो जब इनका इससे मल्टीप्लाई होगा तो वो भी किस तरह की हो जाएगी, फ्लोटिंग वैल्यू। और यहाँ जब हम असाइन करेंगे तो ये भी किस तरह का होना चाहिए, फ्लोट वैल्यू होना चाहिए। तो यहाँ पर हम डेटा टाइप डिक्लेयर करेंगे फ्लोट, किसके लिए, charges के लिए। और कस्टमर नंबर और यूनिट्स के लिए क्या लेंगे, इंटीजर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम वेरिएबल डिक्लेयर कर लेते हैं। मेन फंक्शन लिया हमने, वॉइड मेन। सबसे पहले लिखा इंटीजर, एक वेरिएबल लिया हमने कस्टमर नंबर और दूसरा वेरिएबल लिया हमने यूनिट्स। थर्ड वेरिएबल लेते हैं फ्लोट टाइप का, charges. ओके, प्रिंट एफ। सबसे पहले मैसेज देते हैं जिसमें हम कस्टमर नंबर और यूनिट्स को इनपुट करा लेते हैं। Enter customer number and units, scan F. अब कस्टमर नंबर और यूनिट्स दोनों ही इंटीजर है, इसलिए percent D percent D. Address operator, customer number, address operator, units. ठीक है, इसका भी हम प्रोग्राम भी प्रैक्टिकल भी देखेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहली कंडीशन क्या लगाएँगे हम, इफ। अब देखिए कंडीशन यहाँ पे ध्यान दीजिए, पहली कंडीशन क्या लगेगी, if number of units means units variable less than और इक्वल टू क्या होना चाहिए, 200। ओके, यदि ऐसा होता है तब charges जो है उसका कैलकुलेशन किस तरह करना है हमको, 0.5 multiply with number of units. ठीक है, इस तरह से फर्स्ट कंडीशन हो जाएगी। सेकंड कंडीशन क्या है, else if units less than और इक्वल टू 400। ओके, यहाँ पे जो सेकंड कंडीशन है वो क्या है हमारी, less than equal to 400, है ना। और इसके बेस पर यदि हम charges निकालते हैं तो वो किस तरह से निकलेंगे, 100 प्लस 0.65 multiply with units minus 200। Third condition लगाते हैं, else if units less than equal to 600। इसके बेस पे जो चार्जेस निकलेंगे वो किस तरह से निकल रहा है हमारा, 230 प्लस 0.80 मल्टीप्लाई यूनिट्स माइनस 400, ठीक है। और लास्ट वाला जो है वो एल्स पार्ट में है, इसलिए कोई कंडीशन नहीं देनी है। डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट आपको यूज़ करना है else charges equal to 390 plus, और देखिए लास्ट में क्या हो रहा है, ये है 1.00 था, यहाँ पे हमने 1.8 गलत लिख दिया है। 1.00 मीन्स 1 रुपीज़ है, है ना, एक रुपये है। तो एक रुपये का मल्टीप्लाई करना मतलब यहाँ पे 1 लिखें या ना लिखें कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने समझ जाने के लिए 1 लिख दिया है। 1 रुपीज़ का मल्टीप्लाई होना है किससे, यूनिट्स माइनस 600 से, ठीक है। यदि आप यहाँ पे इतना और ये डायरेक्ट भी लिखते हैं तब भी आपका सही माना जाएगा। अब इस तरह से आपने सारी कंडीशन यहाँ पे लगा दी है, ठीक है। कंडीशन लगाने के बाद आपको क्या प्रिंट कराना है, प्रिंट आपको चार्जेस कराना है, तो प्रिंट एफ हमने ले लिया और यहाँ पर सबसे पहले हम प्रिंट करा देते हैं customer number, customer number, customer number integer है इसलिए परसेंट डी, और वो किस वेरिएबल में है, कस्ट नम वेरिएबल में है। प्रिंट एफ, फिर क्या प्रिंट कराना है हमको, चार्जेस, और चार्जेस के लिए यहाँ पे हमने लिया है परसेंट एफ, और वेरिएबल क्या है आपका, चार्जेस, ओके। और ये आपका मेन प्रोग्राम क्लोज। अब जब इस प्रोग्राम को हम कंपाइल करेंगे और रन करेंगे तो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले दो वेरिएबल डिक्लेयर हुए हैं। पहला वेरिएबल क्या है आपका, कस्टम इंटीजर है, और दूसरा वेरिएबल है यूनिट्स, ठीक है। थर्ड वेरिएबल है चार्जेस। ये तीन वेरिएबल आपके डिक्लेयर हो गए हैं। पहला मैसेज आपको मिलेगा enter customer number and units. मान लीजिए आपने कस्टमर नंबर यूनिट नंबर दिया 1 और यूनिट्स दिया मान लीजिए 100, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले कंडीशन चेक होगी units less than equal to 200, तो यहाँ पे यूनिट्स की वैल्यू क्या है, 100 है। कंडीशन यहाँ पे चेक करेंगे 100 लेस देन इक्वल टू 200, कंडीशन क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। कंडीशन ट्रू हो जाएगी तो यहाँ पे ये वाली कैलकुलेशन हो जाएगी। 0.5 के में किसका मल्टीप्लाई हो जाएगा, 100 का मल्टीप्लाई हो जाएगा। जो भी चार्जेस होगा वो यहाँ पे निकल कर आएगा और सीधा हम यहाँ से कहाँ निकलेंगे, बाहर निकलेंगे और कस्टमर नंबर और चार्जेस यहाँ पे प्रिंट हो जाएँगे। यदि आप कोई और वैल्यू देते हैं, मान लीजिए आप दूसरे टाइप दूसरे बार रन करते हैं और यहाँ पे कस्टमर नंबर दिया 2 और यहाँ पर आपने वैल्यू दी 500, ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे चेक करेगा पहली condition 500 is less than equal to 200। Condition क्या हो जाएगी यहाँ पे, फॉल्स हो जाएगी। फॉल्स हो जाएगी तो हम कहाँ आएंगे, अगले एल्स if पे आएंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है condition 5 less than equal to 400, ये कंडीशन भी क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। फिर अगले एल्स if पे आते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है 500 लेस देन इक्वल टू 600, ये कंडीशन क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। और यदि ट्रू हो जाती है तो फिर इसके बेस पर आपका charges कैलकुलेट होगा। और यहाँ से हम कहाँ निकल जाएंगे, सीधा प्रिंट एफ पे जाएंगे और फिर इनका हम जो भी डिस्प्ले होगा वो डिस्प्ले हम यहाँ पे आउटपुट कर देंगे। यदि हम कुछ ऐसी वैल्यू ले लेते हैं जो तीनों कंडीशन के लिए सेटिस्फाई नहीं होती है, फॉर एग्जांपल आप थर्ड केस ले लेते हैं, कस्टमर नंबर 3 डाला आपने और यहाँ पे नंबर ऑफ यूनिट डाल दिया आपने 700। अब 700 यदि आप चेक करते हो तो 700 is not less than 200, यहाँ भी फॉल्स है। यहाँ चेक करेंगे 700 is not less than 400, ये भी फॉल्स हो जाएगा। और इसी तरह यहाँ पे भी 700 is not less than 600, ये भी आपका फॉल्स हो जाएगा। तो आप किस पे जाओगे, बाय डिफॉल्ट एल्स पार्ट पे जाओगे और इसके बेस पर अब आपका चार्ज कैलकुलेट होगा और फिर उसके बाद हम बाहर निकल के मैसेज प्रिंट करेंगे कस्टमर नंबर और charges. ओके फ्रेंड, तो ये था हमारा प्रोग्राम electricity bill का। अब देखते हैं इसका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन।
अब हमने यहाँ पे प्रोग्राम पूरा टाइप कर लिया है, आप देख सकते हैं प्रोग्राम पूरा वही है जो अभी हमने समझा है। इसको करते हैं हम रन। इसको हमने रन किया तो यहाँ पे पूछ रहा है enter customer number and units. तो यहाँ पर देते हैं कस्टमर नंबर, जैसे हमने मान लीजिए दिया 1 और नंबर ऑफ यूनिट्स दिए थे 100, तो 100 हमने यहाँ पे दिया। तो ये देखिए कस्टमर नंबर 1 और charges क्या निकल कर आया, 50 रुपीज़ यहाँ पे निकल कर आया। फिर से देते हैं, फिर से इसको रन करते हैं। इस बार हमने कस्टमर नंबर दिया 2 और इसके बाद हम देते हैं नंबर ऑफ़ यूनिट जो है वो 300 दे देते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या आया, कस्टमर नंबर 2 और charges इस बार क्या निकल कर आया, 165 निकल कर आया है। फिर से रन करते हैं, इस बार कुछ और देते हैं। चलिए इस बार देखते हैं कस्टमर नंबर थर्ड और नंबर ऑफ़ यूनिट्स देते हैं 500। इस बार क्या निकल कर आया, कस्टमर नंबर 3 और charges निकल कर आया 310। फिर से करते हैं, इस बार करते हैं कस्टमर नंबर 4 और यहाँ पे देते हैं 710। तो देखते हैं क्या निकल कर आता है। यहाँ पे कस्टमर नंबर निकल कर आया 4 और charges क्या आया 500। तो इस तरह से आपके प्रोग्राम का आउटपुट यहाँ पर आया है। ओके फ्रेंड्स, तो यदि आपको आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.